Brought to you by Tecno Camon 30 series.
Hello and welcome, आप देख रहे हैं Sports Tak, मैं हूं धीरज। एक अनार और तीन बीमार, वैसे ये बात है T20 के लिए। उम्मीद है आप सभी जानते हैं जब भारत T20 वर्ल्ड कप जीता तो कहीं ना कहीं ये बातें चल रही थी कि यार रोहित ने रिटायरमेंट ले लिया है, विराट ने रिटायरमेंट ले लिया है, रविंद्र जडेजा ने रिटायरमेंट ले लिया है, इन तीन की जगह पे आएगा कौन? जडेजा को लेकर हम सभी को पता था कि यार कहीं ना कहीं अक्षर पटेल स्टेप अप कर चुके हैं, अक्षर पटेल आ चुके हैं। रोहित विराट को लेकर ऑडिशन ही चल रही है कि कौन यशस्वी है, या आप कह सकते हैं शुभमन गिल है, ऋतुराज गायकवाड़ है, या कोई और आपको नाम दिखता है जैसे अभिषेक शर्मा है। लेकिन ये किसी ने नहीं सोचा था कि कप्तानी को लेकर, क्योंकि आप सभी को पता है T20 वर्ल्ड कप में कप्तान थे रोहित शर्मा और उप कप्तान थे कौन, हमारे Hardik Pandya. बट अब जो खबरें आ रही हैं, जो खबरें निकल कर आ रही हैं, क्योंकि gautam gambhir का एरा स्टार्ट होने वाला है, 27 अगस्त से भारत gautam gambhir की कोचिंग में पहला T20 खेलने वाला है। अब बट बड़ी खबर ये होती आ रही है, निकल कर आ रही है कि जो मैंने आपको बताया एक अनार तीन बीमार, उसमें यह है कि कप्तानी का सबसे बड़ा दावेदार कौन है। फिलहाल जो खबर निकल कर आ रही है, अगर वैसे देखें आप तो जिस हिसाब से T20 वर्ल्ड कप गुजरा उसके बाद कहीं ना कहीं Hardik Pandya ही कप्तान बनते हैं। बट एक सरप्राइज चीज निकल कर आ रही है, चूंकि gautam gambhir कोच बने हैं तो कोच की कोई डिमांड्स भी होती है। जैसे सपोर्ट स्टाफ को लेके आप सभी को पता है कि हर कोच का अपना अपना रहता है कि मुझे ये फील्ड कोच चाहिए, मुझे ये बॉलिंग कोच चाहिए, मुझे ये मेरा स्टाफ चाहिए। बट यहां पर एक अलग चीज निकल कर आ रही है कि जो निकल कर आ रहा है सामने कि Suryakumar Yadav, किसी ने सोचा नहीं था वैसे कि Suryakumar Yadav एज कप्तान के तौर पर नियुक्त हो सकते हैं। और ये सिर्फ आप चौंकिए मत कि Suryakumar Yadav सिर्फ श्रीलंका के लिए नहीं है, Suryakumar Yadav को चुना जा रहा है कि जो भारत अगला T20 वर्ल्ड कप खेलेगा, मतलब साल 2026 में जो T20 वर्ल्ड कप खेला जाएगा उसके लिए भी एक ब्लूप्रिंट तैयार हो रहा है और वो ही कप्तान होंगे। मतलब कहीं ना कहीं साफ है कि अगर Suryakumar Yadav कप्तान होते तो फिर Hardik Pandya कप्तान नहीं होंगे। बट हम इस पे भी आएंगे कि किसने कौन सी कप्तानी की है, किसने किस कप्तानी में किसके क्या आंकड़े हैं, किसका बेहतर प्रदर्शन है। लेकिन बड़ी अजीब सी बात यह है क्योंकि जो लग रहा था देख के, जो चल रहा था, और बहुत जल्द आपको पता है कि विद इन 24 घंटे मीटिंग होनी है, टीम भी आ जाएगी, भारतीय टीम भी आ जाएगी, T20 की टीम भी आ जाएगी और ओडीआई टीम का भी अनाउंसमेंट हो सकता है, बहुत जल्द हो जाए। लेकिन ये एक जो भूचाल आ गया इस वक्त आप कह सकते हैं इंडियन क्रिकेट में कि अगला जो कप्तान है, कहीं ना कहीं आप ये भी जानते हैं कि जो चीफ सिलेक्टर हमारे हैं अजीत अगरकर और gautam gambhir, उनका भी कहीं ना कहीं SKY को लेकर थोड़ा सा है और Hardik की फिटनेस को लेकर भी चलता रहता है कि बट ऐसा है फिलहाल Hardik ने अपने आप को ओडीआई से अनअवेलेबल किया है just because of personal reasons, ना कि उसमें आप कह सकते हैं कि फिटनेस के इश्यूज है। लेकिन T20 के लिए वो अवेलेबल है और T20 टीम में भी होंगे। लेकिन बड़ा अजीब सा है ये। पर चलिए एक काम करते हैं, नजर डालते हैं कि कप्तानी के आंकड़े किसके कैसे हैं। तीनों के आपको दिखाते हैं।
BUMRAH को लेकर कप्तानी की पता है जिक्र क्यों नहीं आता? आप BUMRAH का भी यहां देख रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं BUMRAH को लेकर ये हो जाता है कि BUMRAH आपके प्रीमियर बॉलर है, BUMRAH तीनों फॉर्मेट के बॉलर है, उनको बड़ा संभाल के रखना है, आप नहीं चाहते कि उनको हर जगह यूज करो। कहते हैं ना BUMRAH की जो ताकत है ना वही उनके लिए मजबूरी बन गई है। ऐसा नहीं कि BUMRAH भी कप्तानी नहीं करना चाहते होंगे, लेकिन BUMRAH को लेकर यही होता है कि नहीं यार हमें ओडीआईज में BUMRAH चाहिए, हमें टेस्ट में BUMRAH चाहिए, तो टी ट्वेंटी में ना यहाँ पे उनका कप्तानी का जो केस है ना वो थोड़ा हो जाता है। खैर अब इस पे आते हैं। HARDIK PANDYA का जो पहला असाइनमेंट था आपको याद होगा जब उन्होंने कप्तानी की थी तो आयरलैंड ही था, आयरलैंड के खिलाफ उन्होंने की थी और साल 2022 में किया था, अब साल 2024 है, तो दो साल हो चुके हैं। आप देख सकते हैं 16 मैच में 10 में उनको जीत मिली है, 5 में हार है, एक मुकाबला आप कह सकते हैं टाइड। बट इसके साथ अगर HARDIK PANDYA का इसमें आप देखेंगे तो एक आईपीएल जिताया उन्होंने बतौर कप्तान और दूसरे में रनर अप रहे हैं लगातार गुजरात नई जैसी नई टीम को कप्तानी करते हुए, तो ये भी उनके उसमें जाएगा। वहीं Suryakumar Yadav आपको याद आएगा, भारत जब ओडीआई वर्ल्ड कप खत्म हो जाता है तो उसके बाद जो Australia के साथ सीरीज हुई थी उसमें भी उन्होंने कप्तानी की थी। सात मैच में पांच जीत है, दो हार है और यहाँ पे आप टाई देख सकते हैं। फिर jasprit bumrah एक ही असाइनमेंट में गए थे जब वो कम बैक कर रहे थे अपना, आप सभी को पता है इंजरी के बाद कम बैक किया था, तो वो गए थे आयरलैंड जहां पे तीन मैच होने थे जिसमें दो के दो भारत जीतता है, एक बारिश से धुल जाता है। तो अब देखते हैं कि gautamgambhir coach, chief selector Ajit Agarkar अगला कप्तान किसे नियुक्त करते हैं। क्या वो HARDIK PANDYA जैसा कि चल रहा था वही नाम होता है, या सरप्राइज कॉल Suryakumar Yadav आपको देखने को मिल सकता है। जैसे कि Sports Tak ने आपको खबर बताई दी थी वैसे कि कहीं ना कहीं जो नाम चल रहा है, जो रेस चल रही है, उसमें Suryakumar Yadav आगे है, बट ऑफिशियल आ जाएगा तो सारी कंफर्मेशन होगी। बाकी आपकी क्या राय है कि आप किसे देखना चाहते हैं बतौर कप्तान और क्यों देखना चाहते हैं, कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला है, आप अपनी जो राय है वो लिख सकते हैं।